नमस्कार दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे अगर आपने zerodha coin के थ्रू एसआईपी किया है और उसका मैंडेट जो है, जो आपने सपोज करो कि 5000 अमाउंट का मैंडेट कर रखा है, ऑटोमेटिकली आपके बैंक अकाउंट से पैसा कट जाता है, लेकिन आपकी एसआईपी का जो अमाउंट है वो 5000 से बढ़ के 5500 हो गया है, तो आप एग्जिस्टिंग मैंडेट को कैसे चेंज करेंगे, कैसे आप नया अमाउंट ऐड करेंगे ताकि अब ऑटोमेटिकली आपका पचपन सौ रुपए यानी कि जो बढ़ा हुआ अमाउंट है वो ऐड हो सके। तो आज के इस वीडियो में यही सारी चीजें मैं आपसे बात करने वाला हूं। तो इस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले मैं आपको बता दूं कि यहाँ पर अगर आप हमारे चैनल पे म्यूचुअल फंड की प्लेलिस्ट में जाएंगे तो यहाँ पर आपको कई सारे वीडियो मिल जाएंगे। इसमें अगर आपको zerodha coin के थ्रू कैसे म्यूचुअल फंड में इन्वेस्टमेंट करना है उसका एक वीडियो मिल जाएगा। उसके बाद उसे रिडीम कैसे करना है, अगर आप म्यूचुअल फंड को बंद करना चाहते हैं, उसे रिडीम करना चाहते हैं तो कैसे कर सकते हैं, और उसके बाद zerodha coin में Bank Mandate कैसे कर सकते हैं ताकि आपका ज़ेरोधा के अंदर जो है ऑटोमेटिकली पैसा ऐड हो जाए, और पैसा ऐड होने के बाद जब भी आपकी जो भी एसआईपी की डेट होती है उस एसआईपी की डेट पे वो जो अमाउंट है वो कटता रहे। तो ये आपको ऑलरेडी चैनल की प्लेलिस्ट में जाके चेक कर लीजिएगा, यहाँ पर आपको तीनों वीडियोस मिल जाएंगे। अब हम बात करते हैं कि आपको जो चेंज करना है वो कैसे करेंगे। तो सबसे पहले इसके लिए करना क्या है, आपको ज़ेरोधा की वेबसाइट पे जाना है यहाँ पर, और यहाँ पर कॉइन पे आ, करके लॉगिन करना है। तो आप ज़ेरोधा के काइट प्लेटफॉर्म से भी लॉगिन कर सकते हैं और कॉइन से भी कर सकते हैं, दोनों में सेम चीजें हैं। तो मैं कॉइन पे जैसे क्लिक कर देता हूँ, यहाँ पर अब आपको ऊपर मिलता है लॉगिन का ऑप्शन। तो बेसिकली चाहे आप ऐप यूज कर रहे हैं चाहे आप मोबाइल यूज कर रहे हैं, दोनों में ऑप्शन सिमिलर से ही है, कोई बहुत ज्यादा डिफरेंस नहीं है। तो यहाँ पर आपको लॉगिन पे क्लिक करना है। यहाँ पर अब आपको आपका यूजर नेम और पासवर्ड डाल के लॉगिन करना है। तो मैं यहाँ पर अपना लॉगिन कर लेता हूँ। अब आपको यहाँ पर अपना पिन डाल के कंटिन्यू पे क्लिक करना है। तो इस तरह से आप देख सकते हैं कि आप zerodha coin के डैशबोर्ड पे आ चुके हैं। अब एक बार हम देखते हैं कि एसआईपी हमारी कट कितने की रही है। तो इसके लिए आपको यहाँ पर एक ऑप्शन दिख रहा है एसआईपी एंड कंडीशनल, इसमें जाना है। तो यहाँ पर ये देखिए you have two SIPs active, इसको मैं स्क्रॉल डाउन करके नीचे आता हूँ। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि मेरी दो एसआईपीज हैं इस zerodha coin के अंदर। यहाँ पर एक एसआईपी है तीन हजार रुपए की और एक है दो हजार सात सौ पचास रुपए की। ये पहले पच्चीस सौ रुपए की थी और अभी ये ऑटो स्टेप अप हो गया। देखिए यहाँ पर लिखा हुआ रहा है ऑटो स्टेप अप। तो ऑटो स्टेप अप होने की वजह से ये क्या हो गई है, दो हजार सात सौ पचास की हो गई है। और अब मैं आपको दिखाता हूँ कि मेरा Bank Mandate कितने का था। तो ये टोटल अमाउंट हो गया पांच हजार सात सौ पचास, जबकि मेरा पहले का जो Bank Mandate था वो था पांच हजार पांच सौ रुपए का। तो मैं एक बार आपको दिखा देता हूं। इसके लिए आपको स्क्रॉल अप करके ऊपर आना है। यहाँ पर आपको जो नाम आ रहा है आपका, वहां पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको कंसोल बैक ऑफिस पे क्लिक करना है। अगर यहाँ भी आपसे यूजर नेम पासवर्ड मांगता है तो आपको यूजर नेम पासवर्ड देके लॉगिन कर लेना है। यहाँ पर मैंने ज़ेरोधा का कंसोल लॉगिन कर लिया है। अब आपको फंड्स में जाना है। फंड्स के अंदर आपको बैंक मैंडेट्स मिल जाता है, इस पर आपको क्लिक करना है।
यहाँ पर अब आपके बैंक से रिलेटेड सारी इंफॉर्मेशन आ जाएगी, तो आपको स्क्रॉल डाउन करके नीचे आना है। यहाँ पर आप जो भी अपनी मंथली एसआईपी करते हैं उसका शेड्यूल जो है वो आपको यहाँ पर मिल जाता है। देखिए मेरी जो एसआईपी कटती है वो 10 तारीख को कटती है और मैं 9 तारीख को ही जो फंड है वो अपने ट्रेडिंग अकाउंट में, यानी ज़ेरोधा का जो ट्रेडिंग अकाउंट है इसमें ऐड कर लेता हूं। तो 9 तारीख को पेमेंट ऐड हो जाता है और 10 तारीख को एसआईपी कट जाती है। तो बेसिकली ये मैंने कर रखा है, आप अपने हिसाब से कुछ भी कर सकते हैं। अब क्योंकि मेरी एसआईपी ज्यादा की हो गई है तो मुझे क्या है, मंथली जो पेमेंट है वो ज्यादा ऐड करना है। तो बेसिकली आपको मैंडेट डिलीट नहीं करना है, याद रखिएगा। जो अभी हमने ऊपर देखा था जहां पर आपकी बैंक की इंफॉर्मेशन आती है, मैं स्क्रॉल अप करके ऊपर जाता हूँ तो यहाँ पर देखिए ये आपके सारे बैंक की इंफॉर्मेशन आ गई। यहाँ पर डिलीट मैंडेट आ रहा है, इसको नहीं करना है, बस ध्यान रखना। अगर ये मैंडेट डिलीट कर देंगे तो बैंक से मैंडेट वापस करना पड़ेगा, तो इसको आपको नहीं करना है, आपको सीधा स्क्रॉल डाउन करके वापस नीचे आना है। तो यहाँ पर जो आप शेड्यूल बनाते हैं, यानी कि कब आपका पेमेंट जो है किस फ्रीक्वेंसी पे कटना है, तो वो आपको बनाना है। तो हम क्या करते हैं, एक नया शेड्यूल बना लेते हैं, क्योंकि अगर आप एग्जिस्टिंग शेड्यूल को एडिट करने जाओगे तो एडिट का ऑप्शन नहीं मिलता। यहाँ पर अगर आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर सिर्फ डिलीट शेड्यूल है, तो ये शेड्यूल डिलीट हो जाएगा। तो बेसिकली हम क्या करते हैं, एक नया पहले शेड्यूल बना लेते हैं, फिर इसको डिलीट कर देंगे। तो आपको क्या करना है, मैंने मंथली sip करके एक बना दिया है और इसको कटने की डेट जो है मैं 9 कर देता हूं, तो 9 जुलाई को कटेगा, मंथली होगा, अमाउंट कितना है। तो अब मैं क्या करता हूं, इसमें पचपन सौ रुपए की जगह मुझे पांच हजार सात सौ पचास रुपए, मतलब आप एग्जैक्ट अमाउंट भी कर सकते हैं, इससे ज्यादा भी कर सकते हैं, ये चॉइस आपकी है। लेकिन जनरली मेरे अकाउंट में क्या है, पैसा कुछ ना कुछ पड़ा ही रहता है ट्रेडिंग अकाउंट में, तो मेरे कभी भी ऐसा फेलियर नहीं आता कि हाँ मेरी एसआईपी ना कटे। तो मेरे अकाउंट में तो कुछ पड़ा ही रहता है, लेकिन अगर आप एग्जैक्ट अमाउंट करना चाहते हैं तो एग्जैक्ट अमाउंट, नहीं तो आप इससे ज्यादा भी कर सकते हैं। इसके बाद आपको सिंपली क्रिएट शेड्यूल पे क्लिक करना है। तो इस तरह से आप देख सकते हैं कि पांच हजार सात सौ पचास रुपए की जो एसआईपी है वो ऐड हो गई है शेड्यूल के अंदर। अब आपको करना क्या है, जो मंथली sip है इसको आपको डिलीट करना है। तो सिंपली यहाँ पर जाएंगे आप ऑप्शंस में और यहाँ पर आप डिलीट शेड्यूल पे क्लिक करना है। तो जैसे आप डिलीट शेड्यूल पे क्लिक करेंगे तो आप देखिए ये जो एसआईपी है अब यहाँ पर जो बन गई है वो हो गई है पांच हजार सात सौ पचास की। तो यहाँ पर दूसरा जो रिकॉर्ड है वो डिलीट हो गया है। तो जब भी आपको कभी भी Bank Mandate के अंदर जाकर आपके एसआईपी के अमाउंट को चेंज करना है, वो शेड्यूल को चेंज करना है, तो आप इजीली जाके पुरानी वाली को आपको डिलीट करना है और नए शेड्यूल को नए एसआईपी के अमाउंट के हिसाब से आपको ऐड कर देना है। तो इस तरह से आप इजीली एसआईपी का जो भी अमाउंट आप शेड्यूल करते हैं उस शेड्यूल को आप चेंज कर सकते हैं। तो I hope यहाँ पर आपको सारी चीजें क्लियर हो गई होंगी। अगर आपके फिर भी कोई सवाल या सुझाव है तो मुझे कमेंट सेक्शन में लिखना बिल्कुल मत भूलिएगा। आज की वीडियो में बस इतना ही। आशा करता हूँ वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब कर दीजिए, क्योंकि इसी तरह के वीडियो मैं आपके लिए लाता रहता हूँ। इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो।